अब Maggi तो सबकी बहुत ही फेवरेट होती है, मगर इसमें कुछ सब्जियां पड़ जाएं जैसे कि गाजर, बीन्स, पत्ता गोभी, मटर, तो इसका टेस्ट ही कुछ ज़्यादा बढ़ जाता है। मगर हर बार ये सब्जियां थोड़ी मात्रा में लाना, उनको काटना, अगर ऐसा ना करना पड़े तो कैसा रहेगा। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि बिना सब्जियां हर बार लाए, सिर्फ एक बार लाना है और सालों साल आपकी जो Maggi है वो सब्जियों से हरी भरी रहेगी। तो चलिए देख लेते हैं ऐसा कैसे हो सकता है।
अब आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि किसकी Maggi दो मिनट में बन गई है। भाई मेरी तो नहीं बनी आज तक दो मिनट में। खैर चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर हमने एक सॉस पैन चढ़ा दिया है फ्लेम पर। इसमें डालेंगे एक कप पानी, यानी कि 250 एम एल। वैसे पैकेट पे 210 एम एल लिखा होता है, बट कई बार कम पड़ जाता है पानी, तो 250 एम एल पानी डाल दिया है। अब ये है वो चीज़ जिसके लिए आपको सब्जियां बार-बार नहीं लानी होंगी मार्केट से, सिर्फ एक बार लाना है साल में और सालों साल Maggi सब्जियों से हरी भरी रहेगी। इसमें गाजर है, पत्ता गोभी है, बीन्स है। बीन्स की जगह बरबटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इवन फूल गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने सब्जियों को छोटा-छोटा काट लिया है और उसको धूप में दो तीन दिन अच्छे से सुखा लिया है और एक कंटेनर में भर के आप उसे रख दें और उसे आप सालों साल यूज़ करें। इसे सूप बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। हमने इसका सूप बनाया है। आप इसको सब्जियों को काटते हुए देखना चाहते हैं तो एक वीडियो है पंद्रह रुपये में कैसे साल भर सूप पिएं, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहां जा कर के देख सकते हैं। तो जब इन सब्जियों का सीज़न आए जैसे कि सर्दी में, तो इसे आप ला करके काट करके सुखा करके रख सकते हैं और ज़रूरत के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। तो इसे अब हम डाल देते हैं पानी में। पहले आप ठंडे पानी में ही डाल दें एक दो मिनट, उसके बाद गैस को आप चालू करें। तो अब पहले हम सब्जियों को तीन चार मिनट अच्छे से मीडियम आंच पर पकने देंगे। तो अब इसमें डालेंगे फ्रोज़न मटर। जनरली घरों में रहती है ये फ्रोज़न मटर, तो ये आराम से मिल जाती है। तो इसको डाल दिया है थोड़ा सा और इसे भी पकाएंगे अब तीन चार मिनट। फ्रोज़न मटर ज़्यादा टाइम नहीं लेती है पकने में। तो यहाँ पर ये सब्ज़ी हमारी हो गई हैं बिल्कुल रेडी। तो अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी red chilli powder, half teaspoon के बराबर। थोड़ा सा Maggi में स्वाद और बढ़ जाएगा। और अब ये डालेंगे टेस्ट मेकर जो Maggi के अंदर होता है, तो टेस्ट मेकर डाल दिया है। यहाँ पे हम 70 ग्राम वाला Maggi का पैकेट ले रहे हैं, 70 ग्राम वाला, बारह रुपए की जो आती है पैकेट।
तो इसमें हम एक ब्रिक ये जो Maggi की है इसको हम डाल देते हैं। इसे चार टुकड़ों में हमने तोड़ लिया है। आपको बड़े-बड़े लंबे वाले लच्छे पसंद हैं तो आप पूरा बिना तोड़े हुए डाल दीजिए इसमें। और बस अब कहने को दो मिनट और सच में पकाने के लिए चार से पाँच मिनट लगेंगे। तो बस अब इसे ढक कर के पकने देते हैं तीन से चार मिनट के लिए। ये देखिए यहाँ पर हमारी Maggi ऑलमोस्ट रेडी है। तो इस तरीके से यहाँ पर रेडी हो गई है। सब्जियाँ आपको नहीं लानी है बार बार, एक बार लानी है। दोस्तों कॉन्सेप्ट आइडिया अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो, Like ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने में प्लीज़ कंजूसी मत कीजिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।